तो दोस्तों एक बार फिर स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल पर और हम यहाँ इस वीडियो में बात करने वाले उन सभी स्टुडेंट्स के लिए जो चाह रहे हैं कि डियू से कोर्सिस करे चाहें और जो कोर्स हों आर्ट से रिलेटेड मतलब आर्ट की कोर्सिस अगर आप क करना चाह रहे हैं और डियू को टार्गीट कर रहे हैं तो कौन-कौन से आसे कॉलेज़ेस हैं जिने हम देख सकते हैं या जो प्रोग्राम ओफर कराते हैं तो यहाँ इस वीडियो में हम उन कॉलेज़ेस पर डिसकस करने वाले हैं ठीक है अगर ये आप सर्च कर रहे है तो वीडियो आपके लिए है, आखिर तक देखना है, ताकि सारे doubts आपके clear हो, और दोस्तों में share कर दीजेगा ताकि उन्हें भी ये जानकारी मिल जाए, थोड़ा सा discuss अपनी यहां करेंगे, क्या कुछ चीजों को लेके, देखो, याँ DU की बात करें, so DU, अब इसी बात है, 90 प्लस institutions है, इनके affiliated, इसे, है ना, और यहां पे 70,000 करीबे seats प्रवाइट करा रहे हैं, प्लस बोल दो यहां पे, यह बच्चों के लिए, चीक है, तो वो तो बात हो गई, BA के courses की अगर हम बात करें, तो मुझे लगता है, कि all total DU जो है, 300 से ज्यादा courses conduct कराता है, लेकिन इसमें arts की courses की बात करें, तो लगभग 1.500 के around courses हैं, जो की arts से related courses हैं, अब अगर आप arts के course चा रहे हैं, तो यहां पे topist to lowest की बात करें, topist to lowest मतलब क्या है, कुछ ऐसे college हैं, जो, हाँ, आपके जो north campus के colleges हैं, वो तो BA courses के लिए, BA program है, BA courses है, BA honors है, इनके लिए सबसे जल्दी भर जाते हैं, मतलब अगर हम बात कर लें, कुछ topist colleges की, तो 780 के around, जनरल की बात करें, यह cut off रहता है, यह जो trained चलता है, वो, लेकिन कुछ ऐसे हैं, जो south campus के colleges हैं, उन में आप देखेंगे, तो हाँ, 600 के around भी आपको, यहाँ पर admission मिल जाता है, off campus की बात कर लें, तो 300-400, मैं भी आपको मिल सकते हैं, admission, लेकिन यह depend करता है, reservation criteria, category, 22 और बहुत सारे criteria हैं, तो यह पूरा है, अब आपके क्या कैसे marks हैं, वो comment कर लो, तो अपन उसके हिसाब से, सारी चीजे देख लेंगे, अभी अपन क्या गर रहे हैं, यहाँ पर arts से related, क्या-क्या options हैं, आपके पास किन-किन को, आपको target करना है, जैसे ही result आएगा, या choice filling start हो जाएंगी, आपकी counselling प्रक्रिया होगी, तो कहां किसको आपको priorities देनी है, वो जरूरी है, नहीं तो क्या होगा, पूरा गढ़बड हो जाएगा, अच्छा college मिल सकता था, वो नहीं मिलेगा, चीक है, तो यह जानना जरूरी है, तो चलो भईया, सबसे पहले यहाँ पर, अच्छा देखो, यह colleges हैं, के proper reviews बने हुए हैं, वीडियो चैनल पर डले हुए हैं, तो उनको आप चेक कर सकते हैं, कि क्या कैसे options आपके पास available, अभी फिलाल, हम कीवल colleges की ही बात यहाँ करने बाले हैं, Miranda House, अब्बिस सी बात है, Miranda, number one, in the list, लेकिन यह girls college है, ठीक है, हाँ, बहुत सारी courses यह, देते हैं, आपको provide कराते हैं, बहुत सारी activities, curricular activities, बहुत सारी चीज़ें आपको यहाँ पर मिलती, अलागे, डियो के सभी colleges के साथ यह चीज़ें, लगभग सभी colleges के साथ, लेडी स्री राम, again movements college है, ठीक है, लेकिन, हाँ, यह भी second number पर आ जाता है, भई, Miranda के बास, अगर हम नाम की बात कर लें, तो Hindu college, founding college है, और सबसे ज़्यादा बच्चे prefer करते हैं, हिंदू college को, होएड है, सारी चीज़े हैं, ठीक है, prefer in the sense ऐसा नहीं कि, अगर मेरे को सार commerce courses करना है, तो यहाँ पर सारे available हैं, चाहे arts के course हो, science के हो, homers के हो, तो यह Hindu college को बच्चे prefer कर लेते हैं, अगेन, अगर particular ही आप चाह रहे हैं, तो बात अलग है, scientist defense, founding college, चीक है, यहाँ भी बच्चे सबसे ज़्यादा prefer करते हैं, लेकिन यहाँ याद रखो, कि यह थोड़ा सा, उचे level वाला बोल देता है, लेडी स्रीराम की बात, अपने करी ली, यहाँ स्रीराम college है, यह commerce से related है, यहाँ पर याद रखो, भई, यह MA, economics honors, conduct कराता है, एक course, ठीक है, ऐसे ही, हाँ, और BA का conduct कराता है, बाकी यह commerce के ही course है, क्यूंकि यहाँ दो से तीन courses ही, यह conduct कराते है, हाँ, और नाम इनका है, तो भई, सबसे पहले भर जाता है, यह college, चेक है भई यह, हाँ, आपको उसके हिसाब से देखना है, marks कैसे हैं आपके, वही आपका, यहाँ पे target होने वाला है, college marks के according, आप चाहो तो भर सकते हो, और wait करो तो वो अलग चीज है, हांसराज college हो जाएगा, किरोरी मल, अगेन, रामजस college, आत्माराम, सनातंतरम, यह सारे आप मान के चलिए, कि यह क्या है भई, north campus के colleges है, और यहाँ पे भईया, अच्छे खासे marks आपके होने चाहिए, तब जाके आपको यह admission मिलेगा, again, category, reservation की में बात नहीं कर रहा हूँ नहीं, तो आपका उसर मिल तो, ऐसे पे भी तरहा है, मिल तो जाते हैं, लेकिन general को अगर हम यहाँ target करें, तो उसके हिसाब से चीज़ें देख रहा है, चीक है, स्रीव एंकटेश्यूर कॉलेज, again, बहुत अच्छा नाम है, और अच्छे reviews हैं, वीडियो में इस पे बना ही चुका हूँ, चलिए, जीज़ इन मेरी, women's college है, या girls college है, इसको आप target कर सकते हैं, देली college of arts and commerce, इसके लावा डीडियो पाद्या है, college हो जाएगा, देयाल सिंग college हो जाएगा, देयाल सिंग college ने भी अभी अपने आपको गूरूम किया हुआ है, अच्छे इन्होंने, records create किये हुआ है, यह अच्छा कर रहे हैं, जो है, यह evening facility भी प्रवाइड कर आता है, अगर आप working professional हैं, तो, गारगी college है, भूमन्स college है, यह ऐसे college है, आप मान के चलिए, कि यहाँ पे 5,5-5,5 के around marks आ रहे हैं, तो भी आप इसको target कर सकते हैं, महरा राजा अग्रसें college के बाद हम देखें, मैत्रही college, यह देखो यार, below the list में आते हैं, मतलब यह boomers college है, आपको आराम से मिल जाएंगे, हाँ, 400-500 के around वाले list में, गुरू तेक बहादूर खालसा college है, देयाल सिंग college है, यह evening facility मैंने आपको बताया था, प्रुबाइड कराते हैं, रामानुजू college है, इसके लाबा इंद्रप्रस्त college for boomers, यह girls college है, अच्छा नाम है, देखो भाईया, हाँ, चलिए, कलिंदी college, यहाँ भी आपको 400-500 के around अगर माक्स आ रहे हैं, तो आपको admission मिल जाने वाला है, सहीद भगासिंग college है, रामलाल आनन्द college है, सहीद भगासिंग evening college है, देखो evening facilities, मैंने एक वीडियो बनाया हुआ है, क्या कौन से colleges हैं, क्या उसके pros हैं, क्या cons हैं, उन सब पर हमने discuss किया हुआ है, evening facility उन सभी लोगों के लिए है, जो working professionals हैं, और जो मुझे लगता है, चाहे वो girls हों, movements हों, जो और भी अपने family के काम को, दायत को, उत्तर दायत को निभार हैं, उसके बाद बढ़ाई में आगे बढ़ रहा हैं, तो ये सारी चीज़े हैं, ये evening colleges हैं, जो आपको कम marks पर भी मिल जाते हैं, ठीक है, बस ये है limited course offer कराते हैं, दूसरी चीज़ है कि socially आप मतलब socialization आपका कम हो जाता है, क्योंकि यार समय आपको साम को मिलेगा, मतलब जो time मिलेगा हूँ college में सला जाएगा, दूसरी चीज़ है कि यार बहुत अच्छे options नहीं है, क्योंकि morning colleges हैं, जो बहुत अच्छे options प्रवाइट कराते हैं evening में कम facilities प्रवाइट आपको होप आती है, सहीद बगसिंग के बाद के साब महाविद्याल है, ये सारे के सारे तीस colleges हैं, new gates जिने आप क्या कर सकते हैं, अगर arts courses चारा हैं करना तो उसके लिए focus कर सकते हैं तो ये बात हुई किसकी सारे के सारे तीस colleges की अब क्या है, आपके marks, क्या आप चाह रहा है वीडियो नीचे comment करके जरूर बताएगा वीडियो अच्छी लगे तो like करना है और दोस्तों में share करना नहीं भूला है ताकि क्या होबा भई उनका भी भदा होता है तो नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे अगली जानकारी के साथ तब तक के लिए चाहें